आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ एक बहुती सकते साली सरलवसीकन टोटका टोटका जानने से पहले आप मेरे स्यूटूब चैनल सबस्क्राइब कर ले साथ साथ बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दे जिससे की हमारे नई वीडियो की नेटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके आज हम आपके लिए लेकर आये हैं एक बहुती सकते साली और सरलवसीकन टोटका जो की बहुत ही अनुखा टोटका है लगबग सभी लोगों की है चाहत रहती है कि हमको भी कुछ एसा टोटका मिले कि जिससे हम किसी दो लोगों को अलग कर चके तो लोग कोई भी हो सकते हैं पती बतने भी हो सकते हैं प्रेमी प्रेमी का भी हो सकते हैं या दो कोई व्यक्त जिनने आप पसंद wes नहीं करते कि वह दोनूंक साथ रहे यह फिर आप किसी से अपना बदला पूरा करना चाहते हो है एक प्यार ने आपको दोका देदी है और किसी और विक्ति के पास वो चला गया है और चली गई है और आप चाहते हैं कि वो उससे अलब हो जाए और उस दोनों में इतनी भेंकर लड़ाई या जगड़ा हो जाए कि वो दोनों ये दूसरी की सकल देखना भी पसंद ना करें तो ये सब करने के लिए आपको ये टोटके से जिसे मालूग कि आपका प्रेमी आपको छोटका चला गया है किसी और व्यक्ति के बास आप इस टोटके से आप उससे वापिस अमने पास भी ला सकते हो टोटका बहुत सरल है टोटके के जानने के लिए आपको वीडियो पूरा देखना होगा चलो जानते हैं इसके बाद में क्या करना है उस पर दोनों व्यक्तियों का नाम लिखना है लाल पेन से हैने की दो व्यक्तियों की आप कर रहे हो अंकित और प्रिया को अलग तो अंकित का नाम उपर लिख लेना प्रिया का नाम निचे लिख लेना इसा करना है आप जिसको भी अलग करना च वसम कुरू इती दुस्तम संती ईब दा को पर शियुदा के लिए से घर कर देता ऑम कली अमुक करूख वसम करूख कुरूब इती दुस्तम संती साथ साथ में बता थैता हूं जूमें मैंने मंतर्प प Rocket Man ४क आ思 Will दोनों व्यक्तियों को नाम लिखना है, जिससरे आप वशिकन करने जा रहे हो, उन दोनों को अलग करने जा रहे हो, उन दोनों को नाम आपको लिखना है, अमुक अमुक दो बार दिया गया है, तो जिस पर कर आप उपर जो नाम लिखना है, पहले अमुक की जगह है, वही ना पर अंदर उन दोनों में इतना बेंकर जगड़ा हो जाएगा कि आपने अपने सपनों में ने सुचा हुआ कि यह इसे भी हो जाएंगी एक दूसरे की सेकल देखना पसंद नहीं करेंगे वैसे तो हमने आपको टोटका करते और आपको कोई फल प्राप्त नहीं होता है तो बहुत चरल है बहुत ही असान है आप बोड़ी असानी से कर सकते हो अगर आपको मारी वीडियो अच्छी लगी तो आप वीडियो को लाइक करते मित्रों में सरे जरूर करें